दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि जब कोई चालाक या फिर चतुर औरत किसी भी पुरुष के ऊपर प्यार करने लगती है तो वो चतुर औरत ना दोस्तों उस पुरुष को कौन से कौन से इशारे देती है, मतलब कौन से इशारे देकर वो चतुर औरत उस पुरुष को ऐसा दिखाती है कि मैं भी तुझे पसंद करती हूँ, मैं भी तुझसे पड़ गई हूँ। दोस्तों उन्हीं इशारों के बारे में ना दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं डिटेल में आप सभी को बताने वाला हूँ कि चतुर औरतें या फिर चालू औरतें मर्दों से पटने के बाद उनको कौन से इशारे देती है। दोस्तों आज का वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो इस वीडियो को दोस्तों पूरा देखें। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस इंपॉर्टेंट वीडियो को। दोस्तों देखो, जब कोई चालू या चतुर औरत किसी भी पुरुष से पट जाती है तो वो सबसे पहला जो इशारा देती है और तो कौन सा होता है कि वो औरत ना उस पुरुष के आजू बाजू में एकदम भूत जैसा घूमती है। क्या बोला मैंने? वो औरत ना उस पुरुष के आजू बाजू में एकदम एक भूत होता है ना, भूत भूतनी, तो उनके जैसा वो औरत उसके आजू बाजू में घूमती है दोस्तों। और जब जब वो पुरुष उस औरत को देखता है ना दोस्तों, तो वो औरत ना उसको देखकर हल्की हल्की मुस्कुराती है। दोस्तों अगर कोई औरत हमेशा आपके आजू बाजू में घूमती है और आपको देखकर मुस्कुराती है तो इसका मतलब ऐसा होता है कि वो औरत ना आपको पसंद करती है। और उसके बाद दोस्तों अगर वो औरत आपको पसंद करती होगी तो वो औरत ना जानबूझकर कोई भी टॉपिक निकाल के आपके साथ बात करने की कोशिश करेगी। क्या बोला मैंने? वो औरत जानबूझकर कोई भी टॉपिक निकाल के आपके साथ बात करने की कोशिश करेगी। मतलब कभी-कभी आपको ऐसा लगेगा कि इतनी सी छोटी सी बात को लेकर ये औरत मेरे साथ बात करने के लिए क्यों आ गई। दोस्तों इसका मतलब क्या होता है कि वो औरत जानबूझ के कोई भी टॉपिक निकाल के आपके साथ बात करने का मौका ढूंढती है दोस्तों। तो अगर ऐसा आपके साथ होता है तो इसका मतलब हंड्रेड परसेंट ऐसा होता है कि वो औरत आपको पसंद करती है। तो अगर आपको ये इशारा मिल रहा है तो आप आज ही दोस्तों समझ जाओ कि वो औरत आपसे पटना चाहती है दोस्तों। और उसके बाद दोस्तों जो दूसरे प्रकार का इशारा वो औरत आपको देती है और तो कौन सा होता है कि वो औरत ना जानबूझकर आपको ऐसा पूछेगी कि तुमको ना कैसी लड़की पसंद है। क्या बोला मैंने? तुमको ना कैसी लड़की पसंद है। दोस्तों अगर आपने उसको ऐसा बताया कि मुझे ना ऐसी लड़की पसंद है कि जो जो लड़की या फिर जो औरत साड़ी पहनती है या फिर सलवार कमीज पहनती है, मुझे ऐसी औरत बिल्कुल भी पसंद नहीं है जो जीन्स पैंट पहनती है, तो वो औरत ना आपको जैसी लड़की पसंद है वो आपसे सुनेगी और आपको जैसी लड़की पसंद है उस लड़की के जैसा वो औरत आपके सामने बनकर आएगी दोस्तों। दोस्तों दोस्तों आई होप जो मैंने आपको बताया वो आपको समझ में आया होगा कि आपको जैसी लड़की पसंद है वो औरत आपसे सुनेगी कि आपको कैसी लड़की पसंद है और वैसी लड़की बन के वो औरत आपके सामने आएगी दोस्तों। तो अगर आपके साथ ऐसा होता है कि आपको जैसी लड़की पसंद है वैसी लड़की बन के वो औरत आपके सामने आती है तो इसका भी मतलब ऐसा होता है कि वो औरत ना आपको पसंद करती है और औरत ऐसा चाहती है कि आप उसको आई लव यू बोल दो। दोस्तों इसका ऐसा ही मतलब होता है दोस्तों। और उसके बाद दोस्तों जो तीसरे प्रकार का इशारा होता है और सो कौन सा होता है कि वो औरत ना आपकी छोटी छोटी चीज़ों की तारीफ करेगी। फॉर एग्जाम्पल, आपने अगर नया शर्ट पहना तो वो औरत ना आपको तुरंत उस शर्ट को नोटिस करके आपको बोलेगी कि हाय हाय, आज जो तूने शर्ट पहना है ना, इस शर्ट में तुम एकदम हैंडसम दिख रहा है। या फिर दोस्तों अगर आपने अपने बालों का स्टाइल मतलब कुछ दोस्तों अलग ही कर दिया तो वो औरत ना जल्दी से आपको ऐसा बोलेगी कि आज जो तूने बालों का स्टाइल बनाया है ना, ये तेरे ऊपर ज़्यादा मतलब अच्छा दिख रहा है। दोस्तों अगर आपके साथ ऐसा होता है कि वो औरत छोटी छोटी चीज़ों को लेकर आपकी तारीफ करती है तो इसका भी मतलब ऐसा होता है कि वो औरत ना आपको पसंद करती है। और उसके बाद दोस्तों अगर वो औरत आपको पसंद करती होगी तो वो औरत ना बात करते समय आपसे जानबूझकर आपको टच करेगी। क्या बोला मैंने? बात करते समय आपको जानबूझकर टच करेगी, मतलब आपके हाथों को हाथ लगाना, आपके कंधे को हाथ लगाना, आपके गालों को हाथ लगाना, आपके बालों को हाथ लगाना, मतलब जानबूझकर वो औरत आपको टच करेगी। क्योंकि दोस्तों कोई भी औरत किसी भी ऐरे गहरे पुरुष को जानबूझकर टच बिल्कुल भी नहीं करती, वो उसी पुरुष को टच करती है जिसको वो पसंद करती है। दोस्तों जो मैंने आपको इशारे बताए तो ये इशारे अगर आपको किसी भी औरत की तरफ से मिलते हैं ना दोस्तों, तो आप ऐसा समझ जाओ कि वो औरत हंड्रेड परसेंट आपको पसंद करती है दोस्तों। तो बस आज की इस वीडियो में इतना ही। आई होप जो मैंने आपको बताया वो आपको सब कुछ समझ आया होगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।